Hello friends, welcome back to this channel. आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं स्नेक का समरी discussion. तो गाइस, जो भी इस चैनल पे आज पहली बार देख रहे वीडियो को, उनसे मेरा पहला ये रिक्वेस्ट है, प्लीज़ गाइस आप लास्ट तक ज़रूर वीडियो देखो, क्योंकि देखो इसमें मैंने आपके साथ OBJECTIVE QUESTIONS और भी बहुत कुछ इसमें रख रखा है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने पूरा लेसन, ये जो पूरा वीडियो है अंत तक देख लेते हो तो आपको किसी भी तरह का इस लेसन में से एक भी तरह का डाउट नहीं रहेगा और आप हर एक क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। जो भी इस चैनल पे नए हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ आप इसे बेल आइकन दबा लेना सब्सक्राइब करने के बाद, ओके। और अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें। तो चलिए गाइस हम देखते हैं आज का हमारा जो लेसन है। सबसे पहले यहाँ पे इनके बारे में डी एच लॉरेंस के द्वारा एक लिखी गई लेसन है जो कि है आपका स्नेक। डी एच लॉरेंस जिनका जन्म 1885 में होता है, उनके बारे में यहाँ पे कुछ आपको जानकारी मिलने वाली है जो कि हम लोग आगे के स्लाइड में देखने वाले हैं। तो स्नेक जो कि कंपोज्ड किया गया है डी एच लॉरेंस के द्वारा, क्या कहा जाता है इस लेसन में? A snake is written by D H Lawrence. देखो आप ध्यान से एक एक लाइन को समझते चलो और आपके साथ अगर पॉसिबल हो सके तो नोटबुक साथ में रखो और उसमें लिखते भी चलो। इससे क्या होगा, आपको भी लिखने की हैबिट बनेगी, आप अच्छा लिख पाओगे और जब लिखोगे तो आपको चीज़ें ज़्यादा याद भी होगी। तो सबसे पहली लाइन में है स्नेक जो है वह रिटर्न है, कंपोज्ड किया गया है डी एच लॉरेंस के द्वारा। अ रिनाउंड पोएट, एक प्रख्यात, एक प्रसिद्ध कवि जो कि short story writer, short story writer आपने पढ़ा होगा जैसे द आर्टिस्ट शॉर्ट स्टोरी है, उसी तरह के नॉवेलिस्ट, उपन्यासकार एंड एसेइस्ट, मतलब इसके अलावा वह निबंध, लेख, ऐसे ये सारा लिखा करते थे। In this poem he has described, इस पोयम में जो है यहाँ पे ये डी एच लॉरेंस ये डिस्क्राइब करते किसके बारे में, how one day he felt thirsty, कि एक दिन क्या होता है अचानक से डी एच लॉरेंस घूम रहे होते कहीं पे और ये बहुत ज़्यादा प्यासे महसूस करने लगते हैं। Got up to go to his water trough, जब ये रास्ते से गुजर रहे होते हैं, बहुत ही गर्मी की दिन रहती है, जुलाई का महीना रहता है, और जब वो निकल, उसी रास्ते से निकल रहे होते हैं तो उन्हें एक रास्ते में वाटर ट्रफ, वाटर ट्रफ का मतलब होता है, आप गांव में देखे होंगे ऐसा, जो लोग मवेशी को, गाय वगैरह को पीने के लिए इस तरह का बड़ा सा नाद बनवा के घर के बाउंड्री में रखते हैं। गांव में भी, शहर में भी अक्सर ये सारी चीज़ ऐसे देखने को आपको मिल जाएंगे। तो वाटर ट्रफ जनरली हम उसी को कहते हैं।
तो अचानक से क्या होता है, एक दिन इन्हें बहुत ज़ोर की प्यास लगती है, जिस वजह से ये वाटर ट्रफ के पास जाते हैं एंड सॉ अ स्नेक। और वहाँ जाने के बाद इन्हें क्या होता है, जब वहाँ पहुँचते हैं तो इन्हें एक सांप दिखता है। जैसे ये पहुँचे और वहीं पे देखते हैं कि इनके सामने सामने जैसे इनके सामने एक सांप है और अचानक से लगता है कि वो इनसे पहले आके वहाँ पे पहुँच गया है। And describe the activities of a snake. और इस पूरे लेसन में जो है आपको उसी सांप की पूरी एक्टिविटी, प्रतिक्रिया, कैसे क्या हो रहा है उसका वर्णन करते हैं। हु लुक्स सो इनोसेंट, जो सांप दिखने में <coughs> काफ़ी ज़्यादा इनोसेंट दिखते, निर्दोष दिखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसी तरह से आप भी पैराग्राफ को फिर आगे यहाँ से चेंज करके लिखना स्टार्ट करेंगे अगर आप भी ऐसे नोटबुक में लिख रहे हैं तो। One day the poet was feeling very thirsty. एक दिन कवि बहुत ज़्यादा प्यास महसूस, प्यास से महसूस हो रहे थे। दोपहर का समय था, वो चलते चलते आ रहे थे, रास्ते में उन्हें बहुत ज़ोर की प्यास लगती है और जैसे वह एक प-, तालाब देखते हैं, यहाँ पे जाके तालाब के पास में रुक जाते हैं। He came out to drink water. वह जैसे देखे तो वह सोचे चलो अब पानी पी ही लिया जाए, जैसे तालाब को देखने के बाद। There he saw a black cobra. वहाँ पे जैसे पहुँचते हैं तो वहाँ पे एक सांप देखते हैं, एक ब्लैक कोबरा देखते हैं। Came out of the hole to drink water. जो कहाँ से निकल रहा था, जो निकल रहा था एक छिद्र से, एक छेद से निकल रहा था, क्या करने के लिए, पानी पीने के लिए। अच्छा एक चीज़ बताओ ना आप लोग मुझे, अगर मैं इसके पीछे डब्लू लगा दूंगा तो इसका मतलब क्या होगा, होल हो जाएगा, ये भी प्रोनाउंसिएशन दोनों सेम होगा, बट इस होल का मतलब होता है समूचे, पूरे, और ऑल का भी मतलब होता है पूरा, लेकिन दोनों का कुछ कॉन्सेप्ट भी है। आप ऑल के बाद एक चीज़ जान लो, ऑल जब भी आप लिखते हो तो ऑल के बाद आपका आर्टिकल द यूज़ होता है और उसके बाद आपका नाउन प्लूरल यूज़ होगा। जैसे all the students of my class are genius, ऐसे बोल सकते हैं। बट आप अगर होल यूज़ करते हो किसी भी सेंटेंस में तो होल के पहले द यूज़ करना पड़ेगा और होल के आगे जो है आपका नाउन जो है सिंगुलर यूज़ करना पड़ेगा। Just for example the whole class is genius. I hope आपको समझ में आया होगा, ये कुछ कुछ कॉन्सेप्ट भी आप साथ में सीखते चलो। तो यहाँ पे जैसे वहाँ पे पहुँचते हैं तो उनको एक सांप दिखता है जो कि वहाँ सांप पानी पीने के लिए उन, उनके सामने पहुँच जाता है। द पोएट सेज that, कवि कहते हैं, he stood still for some time. कवि कहते हैं मैं वहाँ पे कुछ देर खड़ा रहा, टू सी द स्नेक, क्या करने के लिए, सांप को देखने के लिए। ऐसा क्यों? कभी कवि के अंदर एक मानवता थी, मानवीय शक्ति थी, जो वह क्या कहते हैं कि ये जो सांप जो है मेरे से पहले आया और इस पानी पे भी अधिकार सांप का पहले है, तो मैं द्वितीय व्यक्ति हूँ यहाँ पे पहुँचने वाला, इसीलिए मेरा दायित्व बनता है इंतज़ार करना। जब सांप पानी पी के निकल जाए तो मैं यहाँ से पानी पी के मैं भी चला जाऊँगा। He was fascinated by its movement. जो डी एच लॉरेंस थे वह बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड, मतलब मंत्रमुग्ध हो गए। उसकी जो चालें थी, उसकी जो गतिविधि थी, वह सारी गतिविधि को देख के वह बहुत प्रसन्नित हो गए थे।
It was looking good, वह जो सांप जो था आपको बहुत ही अच्छा दिख रहा था, प्यारा सा, साइलेंट, बहुत ही शांत एंड पीसफुल, शांति प्रिय दिख रहा था वह सांप। It came out of a carob tree, sorry came out of a नहीं होगा, it came out, sorry मैं, मैं थोड़ा सा मैप सही कर देता हूँ। It came out of, it came out under, under a carob tree. यह कैरोब ट्री के पेड़ के नीचे से निकलता है। कैरोब ट्री क्या होता है? टू ड्रिंक वाटर, क्या करने के लिए आता है ये? कैरोब ट्री के नीचे से ये आता है पानी पीने के लिए, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कैरोब ट्री होता क्या है, एक मिनट में बता देता हूँ आप सभी को। देखना देखना, एक मिनट एक मिनट, ये रहा, ये देखिए, ये रहा कैरोब ट्री। ये जो कैरो, इसी को कैरोब ट्री कहते हैं। कैरोब ट्री कहाँ पे होता है? Southern European tree with dark brown fruit. इसमें जो फल जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ब्राउन कलर की, डार्क ब्राउन मतलब बहुत ज़्यादा गहरे कलर की बोल सकते हैं, chocolate colour just like for example, उस तरह की एक पेड़ है जो कि साउदर्न यूरोपियन पार्ट में ये पाई जाती है। I hope आपको समझ में आया होगा। और भी पिक्चर्स बहुत मैंने ऐड कर रखा है, आपको मैं सभी जगह जगह बताऊंगा। To drink water, the snake came to the water trough. वह स्नेक जो है उस पानी के नाद के पास आता है जहाँ पे पानी रहती है। And drink water to its desire, और अपनी इच्छा अनुसार जितनी उसको पानी पीनी रहती है वो पानी पी लेता है। It made every effort to drink water. अब सांप था बेचारा, सांप के पास हाथ नहीं थी, तो उसको जैसे जैसे उससे पिया जा सके, जितना उससे कोशिश हो पाता, हर एक वह मुमकिन कोशिश किया पानी पीने के लिए। एंड आफ्टर ड्रिंकिंग वाटर, और जब वह पानी पी लिया, it was to retire to its hole. अब उसे रिटायर मतलब वापस जाना, बोलते हैं ना रिटायरमेंट हो गया, मतलब वापस घर की ओर जाना। अब उस सांप को क्या होना चाहिए, अपने घर वापस चला जाना चाहिए था। लेकिन सांप क्या कर रहा था, सांप पानी पीता, अपनी सर उठाता, बार बार चारों तरफ इधर उधर देखता। जैसे आप देखते हो ना गाय वगैरह को, गाय हो जाए या कोई भी इस तरह के जो भी चौपाए जानवर होते हैं, जब उनको आप पानी पिलाओगे तो क्या करेंगे, एक बार आप वो ऐसे ही करके वो नाद में मुंह डालेंगे, फिर उठा के चारों तरफ देखेंगे कौन है मेरे सामने में। तो इस तरह से वह भी सांप भी इसी तरह से कर रहा था एक्टिविटी। थोड़ी सी पानी पीता और बार बार आगे पीछे देखता, थोड़ा सर ऊपर करके, गर्दन ऊपर नीचे करके, इस तरह की बहुत तरह की एक्टिविटी कर रहा था। अब now the poet was confused. अब दिन बहुत गर्मी की थी, आप भी एज्यूम करो बहुत ज़्यादा, आप भी अगर कभी गर्मी से परेशान हो और आप कहाँ कहीं पे किसी के लिए इंतज़ार कर रहे हो और पानी नहीं दे रहा है तो आपको भी गुस्सा आएगा। अब कभी भी कभी भी कंफ्यूज हो गए हैं एंड अफ्रेड, अब उनको डर भी लगने लगा whether to kill the snake. अब उनको उनके मन में ये आने लगा कि अब सांप तो जा नहीं रहा है, अब मैं पानी पीने कैसे जाऊं। इनके मन में ये डर हो रहा है अगर मैं पानी पीने पहुंच गया तो सांप कहीं मुझे पीछे से ना पी जाए। ये सारी बातें सोच सोच करके अब उन्हें डर भी होने लगा। तो सोचे मुझे तो पानी पीना है, बहुत गर्मी लग रही है, प्यास लग रही है। तो इसी वजह से जो है उनके मन में ये जब डर हो रहा था तो उन्होंने सोचा सांप को मार ही देते हैं, ये बहुत परेशान कर रहा है, अब मुझे अब प्यास लगी हुई है, मैं सांप को बिल्कुल निकाल देता हूँ रास्ते से।
Whether to kill the snake और नॉट, क्या सांप को मार देना चाहिए या छोड़ देना चाहिए, ऐसे कवि के मन में विचार आता है। हिज ह्यूमन एजुकेशन, अब जो है मानवीय उनके अंदर जो शिक्षा थी, प्रोवोकिंग, मानवीय शिक्षा कहने का मतलब क्या, जस्ट लाइक कि मैं आपको बताता हूँ कि हमारे जो आस पड़ोस के लोग होते हैं वो हमें शिक्षित करते हैं। ऐसे जैसे हम अगर कहीं पे भी रहते हैं तो कोई भी अगर व्यक्ति सांप को अगर देख लेता है तो क्या कहता है, मार दो मार दो, नहीं छोड़ना उसे, बहुत विषैला होता है। इट मीन्स क्या, हमारे मन में वही बातें पनपेगी, जो हमारे आस पड़ोस में बच्चे रहेंगे वो भी यही समझेंगे, अच्छा सांप है, मतलब जब भी वो बड़ा होगा वो भी यही समझेगा, अच्छा सांप है, नहीं मार दो इसे, इसे भी मार दो। ऐसा मतलब वो, वो मानवीय एजुकेशन जो है, हम देख तो हम किसी की भी, जैसे हमारे गांव सब में घर में ऐसे आप देखते होंगे कि हमारे कभी बुजुर्ग लोग अगर आते हैं तो हमारे पापा चाचा ऐसे दादा लोग उन्हें प्रणाम करते हैं, बोलते हैं नमस्कार प्रणाम, तो हम भी उनको देख के सीख लेते हैं। तो हम भी अगर वो कभी ऐसे आते हैं तो हम भी उन्हें आदर के साथ प्रणाम कर उन्हें बैठने के लिए चेयर वगैरह देते हैं। तो ये सारी क्या है, ये मानवीय एजुकेशन है जो कि उनको उकसा रहा था, क्या करने के लिए, सांप को मारने के लिए। प्रोवोकिंग का मतलब उकसाना। That it was poisonous snake, ये बहुत घातककारी, बहुत ही जहरीला सांप है। And he must kill it, और उसे डी एच लॉरेंस को इस सांप को मार ही देना चाहिए, अवश्य मार देना चाहिए। But his humanity was not allowing him to do so, लेकिन जो इनके अंदर जो मानवीयता थी, जो मानवता है, वो इनको मानवता यह काम करने की अनुमति नहीं दे रहा था। मतलब इनका दिल नहीं मान रहा था कि तुम सांप को मार दो Lawrence. Many things were coming to his mind, अब उनके दिमाग में बहुत सारे नकारात्मक और सकारात्मक सोचें छूझने लगे। और आपको पता होगा जब बहुत सारे नेगेटिव और पॉजिटिव थिंकिंग आते हैं तो हमेशा जो जीत होती है वह नेगेटिव की ही होती है, क्योंकि आप नेगेटिव के वे में सोचोगे नहीं यही सही है। Just after killing it the sorry many things were coming to his mind and as a result he hit the snake with a clumsy log. बहुत सारी बात उसके दिमाग में आ रही थी लॉरेंस साहब के दिमाग में, और फलतः रूप से उसका परिणाम ये हुआ, उन्होंने क्या किया, एक क्लमसी लॉग, मतलब क्लमसी का होता है एक लिच बोले तो जो ऊपर नीचे करते रहे, लिच पिचा टाइप का, बिल्कुल ऐसे वर्ड बोलते हैं आई थिंक मेरे हिसाब से। आप जो भी वर्ड आपको लगे, मतलब जो बहुत ज़्यादा वो लिच पिच करते रहे, ऊपर नीचे आ जाए, just like for rubber example में मैं दे सकता हूँ एक स्टिक छड़ी। तो इस तरह के एक लॉग, लॉग का मतलब होता है लकड़ी का लट छोटा सा, तो उससे उन्होंने उस सांप को मार दिए, मारा, ठीक है ना। अब मरा सांप की जिंदा रहा, ये चीज़ें नहीं क्लियर करते कभी भी। जस्ट आफ्टर किलिंग इट, जब उसको मार देते हैं, द पोएट वॉज रिमोर्सफुल, कवि को काफ़ी पश्चाताप होता है, फॉर हिज मीन एक्ट, अपनी इस घटिया से काम के लिए। He also cursed human education, वह मानवीय शिक्षा को भी बोलते यह बेकार है, उसकी वह निंदा करती हैं। That prompted him to kill the snake, और उसी की वजह से आज उन्होंने सांप को मारा। अगर आज उनके मन में ऐसी भावना नहीं आती कि सांप से डर होता है, सांप जहरीला होता है, तो भी सांप को नहीं मारते।
इन रियल सेंस, देखो ये लास्ट पैराग्राफ है तो इसी तरह से आप भी पैरा चेंज करके लिखेंगे। In real sense he regretted, वास्तव अर्थ में अगर बात करें तो कवि को बहुत पश्चाताप होता है। एंड सेड that, और कवि कहते हैं the snake was like the king in exile, ये जो सांप जो है ना लग रहा था जैसे वनवास का राजा हो, जंगल का राजा हो, ऐसी तरह से जंगल का राजा शेर होता है ना, मतलब जहाँ पे किसी और की राज चलती ना हो। He regretted that he had lost all the chance, इन्हें बहुत पश्चाताप होता है कि इन्होंने वो हर एक मुमकिन मौका खो दिया of the lords of life, अपने जीवन के प्रभु से मिलने का। और इसी बात पे मैं आप सभी को हैप्पी नवरात्रि कहता हूँ और माँ दुर्गा आप सभी के जीवन में ढेर सारा आशीर्वाद दे। जो भी आप सभी की ड्रीम हो, आप सब अपने मम्मी पापा के लिए जो भी करना चाहते हो, होपफुली मे माँ Durga bless you with all the dreams and it may success in your life. तो यह जो है ही असर्ट्स अस टू, ये हम सबको कहते हैं, क्या कहते हैं, to love all the creatures of the world made by God, कि इस संसार में भगवान के द्वारा, इस प्रभु के द्वारा जो भी क्रिएचर्स का निर्माण किया गया है, जो भी जीव जंतु का निर्माण किया गया है, उन सभी से प्यार करो। मानवीय शिक्षा के आवेश में आके किसी को चोट, कष्ट, दर्द मत पहुंचाओ। I hope guys आपको समझ आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइज लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। नेक्स्ट आते हैं OBJECTIVE QUESTION पे। इसके अलावा भी OBJECTIVE का वीडियो मैं नीचे इसके साथ आपको टैग कर दूंगा, कमेंट सेक्शन में जाके आप ज़रूर उसे वॉच करेंगे। Snake has been composed by, snake poem किनके द्वारा कंपोज्ड किया गया है, आप बिल्कुल इजीली आंसर दे सकते हैं, D H Lawrence. Dash came to D H Lawrence near water trough, कौन डी एच लॉरेंस के पास आता है, कहाँ पे, वाटर ट्रफ के पास में। तो वाटर ट्रफ मैंने बताया ना, पानी के नाद, यहाँ पे वैसे तालाब को ही वाटर ट्रफ बोला गया। तो अ स्नेक, क्या लिखोगे आप आंसर में, अ स्नेक या ब्लैक स्नेक, जो भी आपको ऑप्शन दिखेगा। The snake came to dash to drink water, snake किसके पास आता है पानी पीने के लिए, तो नियर वाटर ट्रफ। किसके पास आता है, तो नियर वाटर ट्रफ के पास आता है। The poet was in dash and went to take water with a dash. कवि किस चीज़ में थे, तो कवि जो है इस लेसन में आप पढ़ोगे तो कवि जो है वह पैजामा में थे, ठीक है ना, तब इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। And went to take water with, और वह पानी लाने के लिए किसके साथ जाते हैं, घड़े के साथ जाते हैं, घड़े को लेकर के, और घड़े को इंग्लिश में यहाँ पे हम पीचर कहेंगे, मटकी को। The snake was compare to, सांप का तुलना यहाँ पे कवि करते हैं, किससे करते हैं, तो यहाँ पे एक, अ, अल्बाट्रॉस नाम की एक चिड़िया है, उससे सांप की तुलना करते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे एक और ऑप्शन मैं आपको दे सकता हूँ, ये एग्जा-, किंग इन एग्जाइल, ये जो है ना वनवास की राजा की तरह इसकी तुलना करते हैं। तो दो ऑप्शन में से आपको जैसा ऑप्शन दिखेगा आप वहाँ पे वैसे ऑप्शन टिक करोगे। King in exile it means वनवास के राजा, जो भी और नहीं तो आप सी बर्ड एल्बाट्रॉस। अब एल्बाट्रॉस कौन होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। एल्बाट्रॉस ये देख रहे हो, एल्बाट्रॉस नाम की ये चिड़िया है, यही चिड़िया जो देख रहे हो समुद्री चिड़िया है, ये समुद्र में रहती, मतलब समुद्री में, मतलब समुद्र के ऊपर ऊपर उड़ती है, समुद्र में भी रहती होगी। तो ये चिड़िया एल्बाट्रॉस, इसी के बारे में यहाँ पे कवि बात कर रहे हैं। Next, in sorry this snake was in Sicily, Sicily black are innocent. Sicily एक जगह का नाम है, सिसिली कहे एक जगह है जहाँ पे ब्लैक सांप को जो है इनोसेंट, निर्दोष माना जाता है, बट गोल्ड आर, लेकिन जो है गोल्ड जो होते हैं सांप, जो गोल्ड कल, गोल्डन कलर के, उनको क्या माना जाता है? तो उन्हें माना जाता है वेनोमस। वेनोमस का मतलब होता है जहरीला, विषैला माना जाता है। तब बिल्कुल ध्यान रखेंगे। वैसे आपको सा, सारे ये वर्ड्स आपको एक और भी मैंने वीडियो के नीचे आपको ये लगा रखा है जिसमें आपको ऑलरेडी रिटर्न फॉर्मेट में मिल जाएगा। तो आप ये ध्यान में रखोगे कि ब्लैक को इनोसेंट और गोल्डन को वेनोमस, जहरीला माना जाता है। Dash trees mention in the snake poem. The snake poem में कौन सा एक पेड़ का चर्चा किया गया है? तो वह पेड़ कैरोब ट्री है। कौन सा पेड़ है? Carob tree. Etna smoking is in, Etna एक वॉल्केनो है। वॉल्केनो इट मीन्स हिंदी में उसे हम एग्जैक्ट हिंदी में वर्ड भूल गया हूँ, आप समझ लेना। जैसे ये बड़ी बड़ी पहाड़ें होती, जब उसमें से ऐसे जब वो फूटती है तो लावा ऐसे गिरते हैं आगों की, उसे ही हम वॉल्केनो कहते हैं। तो Etna smoking is in, Etna smoking जो हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है? तो इज इन सिसिली। सिसिली अभी आपको मैंने बताया ना, एक प्लेस का नाम है। और मंथ कौन सा रहता है? तो जुलाई का मंथ रहता है। The snake looked at the poet, कवि जो की तरफ सांप देखता है, कैसे देखता है? तो कंफ्यूजिंगली, मतलब वो कंफ्यूज हो गई क्या, बिल्कुल आपका, आपका इस लेसन में एक वर्ड यूज़ किया गया है, उसे कहा गया वैगुअली। आई होप ये आपको समझ में आएगा। वैगुअली का मतलब होता है बिल्कुल अनजाने की तरह, जैसे गाय वगैरह देखते हैं ना, मैंने आपको एग्जांपल दिया ना, एक बार पानी पीना फिर उठ सर उठा के एक बार देखना कि कौन है मेरे आस पड़ोस में, वो ऐसे देखता है। द पोएट विश्ड डाइट, कवि की इच्छा रहती है डैश वुड कम बैक, कौन वापस आ जाए। जब वह सांप को मार देते हैं और पानी में वो चला जाता है, सांप को जब मारते हैं तो पानी में चला जाता है, तो कवि वहाँ पे सोचते हैं अल्बाट्रॉस आए और उसे सांप को निकाल के रख जाए, और ऐसा जो है वह सोचते हैं, तो वो चाहते हैं कौन वापस आ जाए, तो फिर से चाहते हैं एक सांप जो है वह स्नेक जो है वापस वहाँ पर निकल के आ जाए। How did he kill the snake, उन्होंने सांप को कैसे मारा? तो सांप को जो उन्होंने मारा है वह मारा है क्लमसी लॉग से, एक लिचपिचा एक लकड़ी के लट से उन्होंने मारा है। The snake seem to the poet like us, जो सांप जो है वह कवि की नज़र में कैसा प्रतीत होता है? तो सांप जो है कवि की नज़र में like a king in exile, वह जंगल, एक वनवास के एक राजा की तरह उनके दिमाग में प्रतीत होता, उनके नज़र में। The poet wishes to talk to the, कवि की इच्छा रहती है बात करने की। जब वो सांप पानी पीते रहता है ना, तो कभी सोचते ये जा तो नहीं रहा है, जाते इनको बोलेंगे सांप महाराज अब थोड़ा सा आप चले जाए, मुझे डर लगता है आपसे, मैं पानी पी लूँ फिर आप आके बैठ जाना। तो कवि की इच्छा रहती है बात करने के लिए, किससे बात करने के लिए, तो स्नेक से बात करने की इच्छा होती है। I hope आपको मैंने यहाँ पे रिटर्न फॉर्मेट में आंसर नहीं लिखा हुआ मिलता है, आप सुन सुन के लिखते चलेंगे। इसके अलावा important works of D H Lawrence, D H Lawrence के कुछ इंपॉर्टेंट पोएम का बुक जैसे आपने पढ़ा होगा द एज ऑफ एंजाइटी किन की लिखी गई है, आप लोग कमेंट करें, मुझे आप ऐसे लिख के बताएं the age of anxiety dash दे के कौन लिख, कौन कंपोज किन के द्वारा किया गया उनका नाम लिखिए। और मैं आपको बुक का ना और भी आपको बता रहा हूँ, पीकॉक पाई एक है book, children sorry peacock pie, इसके अलावा एक और पोएम का नाम चिल्ड्रंस करके कुछ था, मैं एग्जैक्ट भूल रहा हूँ। ऐसे लीव्स ऑफ ग्रास, ये तीन बुक का मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएं, पीकॉक पाई और द एज ऑफ एंजाइटी और मैंने बोला लीव्स ऑफ ग्रास, ये तीन बुक का नाम के इनके कौन है। और एक और साथ में जो ऐड कर लेंगे लैमिया एंड हाइपरियन, ये लैमिया एंड हाइपरियन इस बुक के ऑथर के नाम आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताएंगे। चलिए इनके कुछ important works, sorry guys, a collection of poems इनकी बुक है डी एच लॉरेंस साहब की, the white peacock D H Lawrence की। अब पीकॉक पाए और द वाइट पीकॉक कंफ्यूज मत करना, the rainbow D H Lawrence, the trespasser D H Lawrence, sons and lovers D H Lawrence. जो भी स्टूडेंट्स, जो भी पीपल onlinestudyera का इंस्टा पे अगर फॉलो नहीं किए हैं तो ज़रूर से फॉलो करें। इस जगह से आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी नॉलेज आपको गेन होगी। Okay guys, next important lines of the poem snake. Snake के पोएम की कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं कि आपको पूछेगा कि this lines has been composed by dash, this line has been written by dash, this line has been taken from dash poem. कौन से पोएम से ली गई है, किसने कंपोज्ड किया है। तो सब फर्स्ट लाइन देखेंगे, if you were not afraid, यदि तुझे डर नहीं लगता है, you would kill him, तुम उसे मार दोगे। मतलब ये जो है ना, कवि को वो पोएम, पोएम पढ़ोगे तो उसमें आता है कि तुम्हें डर लग रहा है इसलिए तुम नहीं मार पा रहे हो। अब होता है ना जैसे क्लास में आपको किसी से फाइटिंग हो जाती है तो दो दोस्त ऐसे होते हैं ना कुछ जो हमें उकसाते हैं, ए तू क्या रहेगा, तू तू उसे डरता है इसलिए तू कुछ नहीं कर पा रहा। और दोस्त गुस्से में आके ताव पूरा दिखाने लगता, बोलता आज तुम्हें आज देख ही लेता हूँ बाहर में। तो वही चीज़ यहाँ पे होता है, कवि के अंदर जो मानवीय शिक्षा है वो कहता है तुम डरते हो इसलिए तुम नहीं मार पाओगे। स्नेक की लाइन है, ही लिफ्टेड his head, वो अपना सर उठाता है, फ्रॉम his drinking, पानी पीने के बीच से, एज कैटल डू, जैसे कि जीव जंतु करते चौपाया जानवर।
Next third line, and stopped and drank the little more, फिर कुछ देर रुकता है और फिर कुछ पानी और पीता है। ये भी लाइन आपको पीना, रुकना, पानी पीना स्नेक के द्वारा। Was it cowardice that I dare not to kill him, क्या एक डरपोक का काम है कि मैं नहीं मार पा रहा हूँ उसको? क्या मैं डरपोक हूँ कि मैं सांप को मारने की मेरे पास हिम्मत नहीं हो पा रही, मैं डरपोक कहलाऊंगा? ये लाइन भी cowardice, cowardice it means डरपोक। The voice of my education said to me, मेरे अंदर जो शिक्षा जो मिली हुई थी वह मेरे अंदर से आवाज़ दे रही थी, ही मस्ट बी किल्ड, कि सांप को मरना चाहिए। वो उसने अपना टाइम ओवर कर लिया, पी लिया पानी, अब भी वेट कर रहा है, हमें परेशान कर रहा है, इट मीन्स अब उसे मरना चाहिए। ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट लाइंस है। आई होप आपको समझ में आया होगा। देखो ये रहा गोल्डन स्नेक जो कि वहाँ पे वेनोमस होता है, ब्लैक इनोसेंट माने जाते हैं सिसिली में। आई होप आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। दोस्तों यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस लाइक करना ना भूले। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।